रीवा रियासत के पूर्व महाराजा वेंकट रमन की स्टैचू चौक में लगी प्रतिमा के साथ दूसरी बार छेड़छाड़ की गई है। गत दिवस असामाजिक तत्वों ने जहां मूर्ति को खंडित किया, वहीं घोड़े की लगाम खोलने का प्रयास किया है। आपको बता दें कि स्टैचू चौक के पास वेंकट रमन की प्रतिमा और घोड़े के साथ की गई छेड़छाड़ की जानकारी लगते ही रॉयल राजपूत संगठन ने नगर निगम कमिश्नर, महापौर, कलेक्टर और पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन सौंपकर स्टैचू चौक का नाम महाराजा वेंकट रमन के नाम से रखने के साथ साथ प्रतिमा के आसपास लगे पेड़ों की छटाई, सीसीटीवी कैमरा लगाने के साथ साथ घृणित कार्य करने वाले अपराधियों को शीघ्र पकड़ने की मांग की है।
ये बहुत ही पुरानी स्टैचू है, जो स्टैचू चौराहा बोला जाता है। और महाराज वेंकटरमन सिंह जी का एक बहुत बड़ा योगदान था, क्योंकि जो महिला शिक्षा के लिए, जो कन्या शिक्षा के लिए उन्होंने काम किया, वो अभूतपूर्व था। और जंगल के पहले लॉज भी जो बनाए गए, वो उनके माध्यम से बनाए गए। महाराज गुलाब सिंह जी के द्वारा ये मूर्ति स्थापित कर, करवाई गई थी। और एक प्रकार से ये पूरे रीवा के मध्य में, उस समय के रीवा के मध्य में एक शानदार जगह हमेशा स्टैचू चौराहे के नाम से जानी जाती है। दुर्भाग्य से कल कुछ लोगों ने या परसों कुछ लोगों ने इसको खंडित करा है। मेरा सरकार से यही निवेदन है, प्रशासन से यही निवेदन है, जिला प्रशासन से, कि जिस प्रकार से सीसीटीवी सब जगह लगाए जाते हैं और बड़े शहरों में, चाहे वो उदयपुर हो, जयपुर हो, भोपाल या इंदौर हो, तो ऐसी जहाँ कीमती प्रतिमा रहती हैं उनके तरफ भी एक सीसीटीवी रहे तो कहीं ज़्यादा उचित रहेगा। मैं निवेदन करूंगा पुलिस प्रशासन से कि इसको बहुत ही सख्ती से ले और जिसने ये करा है, ये राष्ट्रीय धरोहर है। ये राष्ट्रीय धरोहर के जी जो धारा है और स्मगलिंग या इस प्रकार की जो धारा, धारा है वो भी इनके खिलाफ लगनी चाहिए।
रॉयल राजपूत संगठन से हैं। हमारी मांग ये है कि वेंकट चौराहे पे जो महाराजा वेंकट रमन जी की प्रतिमा है उसको खंडित किया गया है और उसको एक बार ही नहीं कई बार ऐसा कृत्य कर चुके हैं लोग। तो हम ये मांग करते हैं प्रशासन से, शासन से कि वहाँ तो एक समुचित व्यवस्था कराएं, सीसीटीवी कैमरे लगवाएं और प्रशासन एक कुछ बाउंड्री वाल जो व्यवस्थित हो वो कराएं और जो जिसने भी ये कृत्य किया है उस पर कार्रवाई हो, उसकी गिरफ्तारी हो। हम लोगों की यही मांग है।
आज हम लोग रॉयल राजपूत संगठन से की तरफ से ज्ञापन सौंपे हैं आदरणीय माननीय एसपी साहब को, क्योंकि वहाँ लगी हुई प्रतिमा के साथ हमेशा छेड़छाड़ होती है। और अभी तो विगत कुछ दिनों में हम लोगों को पता चला कि वेंकट रमन जी की तलवार ही गायब कर दी गई है। तो थोड़ा सा मैं एसपी साहब का ध्यान उसी ओर आकर्षित करना चाहूँगा कि वो सबसे व्यस्त चौराहा है और सबसे ज़्यादा पुलिस वहीं रहती है। तो कुछ न कुछ चूक हो रही है जिसके कारण वहाँ थोड़ा सा ये वातावरण निर्मित हो रहा है। तो वहाँ थोड़ा सा माने ध्यान दिलाया जाए और बस हो गया, अपनी यही मांग है।